बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। Welcome है आपका gull food secrets में। कैसे हैं आप सब? I hope सब अच्छे होंगे, सब भले चंगे होंगे। तो फ्रेंड, आज मैं आप लोग के साथ शेयर करने जा रही हूँ French toast की रेसिपी, जो कि खाने में बहुत टेस्टी और हेल्दी होते हैं और ये बनाना इतना आसान है कि आपके बच्चे भी इसको फटाफट से तैयार कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, बिना टाइम ज़ाया किए आज की रेसिपी स्टार्ट करते हैं और देखते हैं कि ये कैसे बनाए जाते हैं। फ्रेंड्स, अगर आपने मेरे चैनल gull food secrets को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को प्रेस करना मत भूलिएगा। इससे ये होगा कि मेरे आने वाली हर न्यू वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंचेगा। French toast बनाने के लिए मैंने यहाँ पे चार अदद वाइट वाले ब्रेड लिए हैं। ब्रेड आपके फ्रेश होने चाहिए। एक प्लेट में हम दो अंडे ले लेंगे। मैंने यहाँ पे प्लेट का इस्तेमाल किया है ताकि ब्रेड जो है वो आसानी से इसके अंदर मैं डिप कर सकूँ। तो यहाँ पे मैंने दो अंडे लिए हैं। इसके अंदर मैंने ऐड किया है एक खाने का चम्मच चीनी। अगर आप शुगर कम इस्तेमाल करना चाहते हैं तो कम ऐड करें। तो यहाँ पे मैंने एक चुटकी इसके अंदर नमक ऐड किया है। अब हम इसको फोक की मदद से अच्छे से फेंट लेंगे ताकि चीनी जो है वो अंडे के अंदर अच्छे से डिज़ोल्व हो जाए। तो कोशिश करें कि पिसी हुई चीनी यूज़ करें ताकि वो अच्छे से डिज़ोल्व हो जाए अंडे के अंदर। तो यहाँ पे सारी चीज़ें जो हैं वो अच्छे से मैंने इसके अंदर फेंट ली हैं। अब मैं इसके अंदर ऐड कर रही हूँ चार खाने के चम्मच फ्रेश दूध। तो आप देख रहे हैं कि मैंने कौन सी चम्मच यूज़ की है। दूध ऐड करने के बाद मैं इसको अच्छे से मिक्स करूँगी। दूध आप कोई सा भी ले सकते हैं। तो यहाँ पे इसे इतना मिक्स करें कि ये सारी चीज़ें एक जान हो जाएं। तो यहाँ पे सारी चीज़ें जो हैं वो अच्छे से मिक्स हो गई हैं। इन्हें साइड पे करते हैं। French toast को तलने के लिए मैंने यहाँ पे फ्राई पैन को चूल्हे पे रखा है। फ्लेम को मैंने लो ही रखा हुआ है अभी। तो इसके अंदर मैंने ऐड किया है एक खाने का चम्मच देसी घी। घी को मेल्ट होने देते हैं। घी मेल्ट हो चुका है। अब हम ब्रेड को egg के अंदर डिप करते हैं। तो आपको पता चल रहा होगा वीडियो में कि मैं कैसे डिप कर रही हूँ इसको। तो इसी तरह आपने डिप करने के बाद ब्रेड को घी के अंदर रख देना है। आप देसी घी के बजाय बटर का यूज़ भी कर सकते हैं। तो इसको हम फ्राई होने देते हैं। तो यहाँ पे ये एक साइड से अच्छे से फ्राई हो गया है। बस इतना ही हमें इसका कलर लेकर आना है, लाइट सा गोल्डन ब्राउन सा। तो दूसरी साइड से फ्राई होने देते हैं इसको। तो यहाँ पे ये दूसरी साइड से भी अच्छे से फ्राई हो चुका है। अब हम इसको प्लेट में निकाल लेते हैं और इसी तरह मैं दूसरे जो French toast है वो भी बना लूँगी। तो यहाँ पे मैं वही वाला प्रोसेस जो है वो दोबारा रिपीट कर रही हूँ। ब्रेड को egg के अंदर डिप कर रही हूँ और घी को मैंने मेल्ट कर लिया है तो उसके अंदर मैं रख रही हूँ। और जब इसको हल्का सा लाइट सा गोल्डन ब्राउन कलर आ जाएगा तो हम इसको निकाल लेंगे। तो फ्रेंड्स, देखा कितना आसान है ये बनाना।
कि अगर आपको जॉब के लिए लेट हो रहे हैं आप सुबह के टाइम, तो आप फटाफट से इसको बनाएं और आप इनको टिफ़िन में साथ भी लेके जा सकते हैं ऑफिस में और इनको इंजॉय कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, अपने बच्चों को बना कर दें, उन्हें बहुत ज़्यादा पसंद आएगा। I hope आप लोग को आज की रेसिपी पसंद आई होगी। ये बहुत ही सॉफ्ट बने हैं, बहुत ही जूसी हैं। तो फ्रेंड्स, अगर रेसिपी पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, कमेंट्स में अपनी राय का इजहार करें। अगर आप मेरे चैनल पर न्यू हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें बेल आइकन के साथ, ताकि आने वाली हर न्यू वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंचे। इसके अलावा आप मुझे इंस्टा पे भी फॉलो कर सकते हैं। मेरी इंस्टा का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। नेक्स्ट रेसिपी तक के लिए मैं आपसे इजाज़त चाहूँगी। मुझे भी अपनी दुआओं में याद रखिएगा। खुदा निगहबान, अल्लाह हाफिज़।